स्वागत है आपका। इस Playlist में हम चैप्टर नंबर वन के सारे के सारे NCERT questions को डिस्कस करेंगे। चैप्टर के बीच में अलग-अलग जगह पे जो इन टेक्स्ट क्वेश्चंस दे रखे होते हैं उन्हें भी, और चैप्टर खत्म हो जाने के बाद काफ़ी सारे क्वेश्चंस एक साथ गिवन होते हैं बैक एक्सरसाइज के फॉर्म में, उन्हें भी। तो सारे क्वेश्चंस को सीरियल ऑर्डर में डिस्कस करेंगे। एक्स्ट्रा क्वेश्चंस के लिए और सैम्पल पेपर्स के लिए अलग Playlist है। चैप्टर नंबर वन का नाम है matter in our surroundings, और हमने इस चैप्टर के सारे के सारे NCERT questions को डिटेल में डिस्कस करना है। तो क्वेश्चन नंबर वन पे आते हैं। Which of the following are matter. ये हमें काफ़ी सारे ऑप्शंस दे रखे हैं और हमने बताना है कि इनमें से कौन-कौन सी चीज़ें मैटर की कैटेगरी के अंदर आती हैं और कौन-कौन सी चीज़ें मैटर की कैटेगरी के अंदर नहीं आती हैं। तो सबसे पहले तो आपको ये क्लियर होना चाहिए कि मैटर होता क्या है, तभी तो आप बता पाओगे कि कौन-कौन सी चीज़ें मैटर की कैटेगरी के अंदर आती हैं। तो anything that has mass and occupies space is called matter. कोई भी ऐसी चीज़ जिसका कुछ ना कुछ मास होता है, जिसको आप वेइंग मशीन पे रखोगे तो कुछ ना कुछ रीडिंग आएगी और वो थोड़ी या ज़्यादा स्पेस ऑक्यूपाई करती हो, उसे बोलेंगे मैटर। कोई भी ऐसी चीज़ जिसका मास है और वो स्पेस ऑक्यूपाई करती है तो उसे हम मैटर की कैटेगरी के अंदर रखेंगे। तो सबसे पहले मैं गिवन था चेयर। देखो चेयर को तो आप टच कर सकते हो, चेयर को अगर आप वेइंग मशीन पे रखोगे तो आप उसका मास भी निकाल सकते हो और चेयर स्पेस भी ऑक्यूपाई करती है, तो चेयर मैटर है। एयर, देखो एयर के जो पार्टिकल्स होते हैं ना वो बहुत ज़्यादा छोटे होते हैं, इस वजह से हवा हमें नज़र नहीं आती है, एयर हमें नज़र नहीं आती है। लेकिन जो एयर है उसका मास कैलकुलेट किया जा सकता है। आप एयर को बैलून के अंदर अगर फिल करोगे तो वो स्पेस भी ऑक्यूपाई करती है, तो बैलून के अंदर फिल करके आप उसका मास भी कैलकुलेट कर सकते हो। तो एयर भी मैटर की कैटेगरी के अंदर आएगी। एयर नज़र नहीं आती है क्योंकि उसके जो पार्टिकल्स है ना वो बहुत ज़्यादा छोटे होते हैं। नेक्स्ट है लव। जो लव है उसको किसी तरह से आप मेजर थोड़ी कर सकते हो, वो तो एक तरह की फीलिंग या सेंसेशन होती है, तो इसलिए लव मैटर की कैटेगरी के अंदर नहीं आएगा। नेक्स्ट है स्मेल। स्मेल हो गया, हेट हो गया, ये भी फीलिंग्स हैं या फिर सेंसेशंस हैं, ना तो इनका कोई मास होता है और ना ही ये स्पेस ऑक्यूपाई करती है, इसलिए लव, स्मेल, हेट ये सारी चीज़ें मैटर की कैटेगरी को बिलोंग नहीं करेंगी। नेक्स्ट है आलमंड्स। आलमंड्स को तो हम टच कर सकते हैं, उनका मास भी होता है, स्पेस भी ऑक्यूपाई करते हैं, इसलिए वो मैटर की कैटेगरी के अंदर आएंगे। जो हमारे थॉट्स होते हैं ना, थॉट्स का ना तो मास होता है और ना ही वो स्पेस ऑक्यूपाई करते हैं, इसलिए थॉट्स मैटर की कैटेगरी के अंदर नहीं आते हैं। देखो, आपके दिमाग में तो आइडियाज़ और थॉट्स तो काफ़ी सारे आते रहते हैं। तो अगर आपका फ्रेंड बोलता है कि मेरे दिमाग में एक आइडिया आया है, तो आप उसे ये थोड़ी बोलोगे कि कितने किलोग्राम का आइडिया है, दस किलो का है या फिर पचास किलो का है। जो थॉट्स हैं ना तो उनका मास होता है ना ही वो स्पेस ऑक्यूपाई करते हैं, इस वजह से वो मैटर की कैटेगरी के अंदर नहीं आएंगे। कोल्ड भी मैटर की कैटेगरी के अंदर नहीं आएगा। देखो, सर्दियों के अंदर आपको ठंड लगती है, वो एक तरह की फीलिंग है। गर्मियों के अंदर आपको गर्मी लगती है, वो एक तरह की फीलिंग है। तो उनका मास या फिर स्पेस नहीं होता, इसलिए वो भी मैटर की कैटेगरी को बिलोंग नहीं करते हैं। कोल्ड ड्रिंक्स वो मैटर की कैटेगरी को बिलोंग करता है। स्मेल ऑफ परफ्यूम वो भी मैटर की कैटेगरी को बिलोंग करता है। देखो, जो परफ्यूम की बॉटल है ना, उसके अंदर आपको परफ्यूम लिक्विड फॉर्म में नजर आता है। जब आप परफ्यूम को अप्लाई करते हो अपने क्लोथ्स के ऊपर, तो वो लिक्विड फॉर्म के अंदर आपके क्लोथ्स के अंदर आ जाता है, फिर वहां से वो इवेपोरेट होके एयर के पार्टिकल्स में मिक्स हो जाता है। तो जो परफ्यूम के पार्टिकल्स है ना, वो एयर के पार्टिकल्स के अंदर मिक्स हो जाते हैं और जब वो हमारे नोज में एंटर करते हैं तो उसकी वजह से हमें प्लीजेंट स्मेल आती है। तो जो परफ्यूम के जो पार्टिकल्स है ना, उनकी वजह से जो हमें स्मेल आ रही है वो तो मैटर की कैटेगरी के अंदर आएगा। जो खुशबू का एहसास होता है, जो फीलिंग है, that feeling is not matter. लेकिन स्मेल ऑफ परफ्यूम उसे हम मैटर की कैटेगरी में डालेंगे, क्योंकि जो परफ्यूम है जब वो बॉटल के अंदर होता है तब वो लिक्विड फॉर्म के अंदर होता है और जितने लिक्विड्स हैं वो सारे मैटर की कैटेगरी के अंदर आते हैं। और परफ्यूम की जो स्मेल होती है ना, वो परफ्यूम के पार्टिकल्स जब एयर के पार्टिकल्स में मिक्स हो जाते हैं तो उस वजह से आती है, इसलिए स्मेल ऑफ परफ्यूम वो मैटर है। तो ये जो मैं काफ़ी सारी चीज़ें दे रखी थी उनमें से chair, almonds, cold drink, air, smell of perfume, ये सारी चीज़ें मैटर को बिलोंग करती हैं। और उसके बाद love, smell, hate, thought, cold, ये सारी की सारी चीज़ें ना फीलिंग्स हैं या फिर सेंसेशंस हैं, इसलिए ये मैटर की कैटेगरी के अंदर नहीं आती। दे आर फीलिंग्स और sensations, so they are not considered as matter. Next question पे आते हैं। Give reason for the following observation. हमें क्वेश्चन के अंदर एक सिचुएशन गिवन है और हमने इसका रीजन बताना है। The smell of hot sizzling food reaches you several metres away. देखो, जो गर्म खाना होता है ना, गर्म खाने की जो खुशबू होती है वो तो काफी दूर से ही आ जाती है, but to get smell from cold food you have to go close. लेकिन जो ठंडा खाना होता है, अगर आपने उसकी खुशबू को महसूस करना है तो उसके लिए आपको खाने के काफ़ी ज़्यादा पास जाना पड़ेगा।
जो गर्म खाना होता है, जो हॉट फूड होता है, उसकी खुशबू तो काफ़ी दूर से ही आ जाती है, लेकिन जो ठंडा खाना होता है उसके साथ ऐसा नहीं होता। उसकी खुशबू लेने के लिए आपको फूड के काफ़ी ज़्यादा क्लोज, उसके काफ़ी ज़्यादा पास जाना पड़ेगा। तो वैसा क्यों होता है? देखो, इसके ना दो रीज़न है, एक एक करके दोनों को डिस्कस करेंगे। The smell of hot sizzling food reaches us rapidly because of the following two reasons. जो गरम गरम खाना होता है ना, उसकी खुशबू हमें दूर से ही आ जाती है और इसके दो रीज़न है। फर्स्ट रीज़न पे आते हैं। तो फर्स्ट रीज़न तो है रेट ऑफ डिफ्यूजन। देखो, डिफ्यूजन का मतलब होता है एक तरह के पार्टिकल्स का दूसरी तरह के पार्टिकल्स के अंदर मिक्स हो जाना। Rate of diffusion increases with temperature. Temperature के इंक्रीज होने से रेट ऑफ डिफ्यूजन इंक्रीज हो जाता है। देखो, जब खाना गर्म होता है तो इसका मतलब तब टेम्परेचर बहुत ज़्यादा है, और जब टेम्परेचर ज़्यादा होता है तो रेट ऑफ डिफ्यूजन इंक्रीज हो जाता है। मतलब फूड के पार्टिकल्स का एयर के पार्टिकल्स के अंदर मिक्स होने की जो प्रोसेस है ना, वो काफ़ी ज़्यादा हाई स्पीड पर होने लग जाती है। So particles of hot food diffuse rapidly as compare to particles of cold food. जब खाना गर्म होगा तो डिफ्यूजन की प्रोसेस काफ़ी ज़्यादा हाई स्पीड पे होगी, तो गरम-गरम खाने के जो पार्टिकल्स हैं वो काफ़ी ज़्यादा तेज़ी से एयर के पार्टिकल्स के अंदर डिफ्यूज हो जाएंगे, मतलब मिक्स हो जाएंगे। लेकिन जब हमारा खाना ठंडा होता है तब जो डिफ्यूजन की प्रोसेस है वो काफ़ी ज़्यादा स्लो स्पीड पे होती है। ठंडे खाने के जो पार्टिकल्स हैं वो हाई स्पीड पर एयर के पार्टिकल्स के अंदर मिक्स नहीं होते। गर्म खाने के पार्टिकल्स हाई स्पीड पर एयर के पार्टिकल्स में मिक्स हो जाते हैं। तो देखो, जितने ज़्यादा पार्टिकल्स, फूड पार्टिकल्स एयर में मिक्स होंगे, उतनी जल्दी और उतनी आसानी से हमें खुशबू आ जाएगी। और सेकंड रीज़न है kinetic energy increases with temperature. Temperature के इंक्रीज होने से पार्टिकल्स की काइनेटिक एनर्जी भी इंक्रीज हो जाती है। इसका मतलब पार्टिकल्स ज़्यादा हाई स्पीड पर मूव करेंगे, क्योंकि पार्टिकल्स में जितनी ज़्यादा काइनेटिक एनर्जी होती है पार्टिकल्स उतनी ज़्यादा हाई स्पीड पर मूव करते हैं। So particles of hot food have high kinetic energy as compare to particles of cold food. So they travel faster and reach us several meters away. जो गरम-गरम खाना होता है ना, उसके पार्टिकल्स के पास काइनेटिक एनर्जी काफ़ी ज़्यादा होती है, जिसकी वजह से वो हाई स्पीड पर ट्रैवल करते हैं और काफ़ी दूर तक आसानी से हमारे पास पहुंच जाते हैं।
वहीं जो कोल्ड फूड होगा, जो ठंडा खाना होगा, देखो खाना अगर ठंडा है तो इसका मतलब टेम्परेचर कम है। अगर टेम्परेचर कम है तो काइनेटिक एनर्जी भी कम होगी। कम काइनेटिक एनर्जी होने की वजह से वो पार्टिकल्स ज़्यादा हाई स्पीड पर ट्रैवल नहीं कर पाते, इसलिए ठंडे खाने में से जो खुशबू है ना वो काफ़ी दूर तक नहीं आ पाती। तो ये दो रीज़न थे। पहला तो है रेट ऑफ डिफ्यूजन। अगर टेम्परेचर ज़्यादा होगा तो खाने के जो पार्टिकल्स हैं वो काफ़ी ज़्यादा हाई स्पीड पर एयर के पार्टिकल्स में मिक्स होंगे। और सेकंड पॉइंट है काइनेटिक एनर्जी। जो हॉट फूड है उसके पार्टिकल्स के पास काइनेटिक एनर्जी भी ज़्यादा होगी। ज़्यादा काइनेटिक एनर्जी होने की वजह से वो ज़्यादा हाई स्पीड पर ट्रैवल करेंगे, जिसकी वजह से वो काफ़ी दूर तक हमारे पास आसानी से पहुंच जाएंगे, जिसकी वजह से हमें हॉट फूड की जो खुशबू है दूर तक आ जाती है और जो ठंडा खाना होता है उसकी खुशबू इतनी दूर तक नहीं आती। उसके लिए आपको फूड के काफ़ी ज़्यादा पास जाना पड़ेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। A diver is able to cut through water in a swimming pool. देखो स्विमिंग पूल के अंदर पानी के अंदर जो डाइवर है वो काफ़ी आसानी से मूव कर पाता है। ये जो यहाँ पे लिखा हुआ है ना कट थ्रू वाटर, इसका मतलब ये नहीं है कि चाकू लेके वाटर के पार्टिकल्स को काटने की कोशिश करना। यहाँ पर कट थ्रू वाटर का मतलब है कि स्विमिंग पूल के अंदर जो वाटर है ना उसके बीच में आसानी से मूव कर पाना। तो जो स्विमिंग पूल के अंदर डाइवर जब जंप लगाता है तो वो वाटर के बीच में से आसानी से मूव कर पाता है। Which property of matter does this observation show? ऐसा क्यों हो पा रहा है? Matter की कौन सी ऐसी प्रॉपर्टी है जिसकी वजह से वो वाटर के अंदर आसानी से मूव कर पा रहा है? देखो जो वाटर है ना वो लिक्विड है। लिक्विड के अंदर ऐसे मूव किया जा सकता है, सॉलिड्स के अंदर ऐसे मूव नहीं किया जा सकता। देखो जो दीवार है, आप दीवार के आर पार थोड़ी जा सकते हो, लेकिन जो वाटर है वाटर के आर पार हम मूव कर सकते होते हैं। चलो आंसर पे आते हैं इसके। तो वो पूछ रहे थे कि Matter की कौन सी प्रॉपर्टी है जिसकी वजह से ये पॉसिबल है। तो पहले तो वो प्रॉपर्टी, पहले प्रॉपर्टी के बारे में लिख देते हैं। Particles of matter attract each other. Matter के जो पार्टिकल्स होते हैं ना वो आपस में एक दूसरे को अट्रैक्ट करते होते हैं। और ये जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है ना ये अलग-अलग सब्सटेंसेस में डिफरेंट होती है। The force of attraction between particles is different in different substances. मतलब सॉलिड के पार्टिकल्स के बीच में ये जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है ये डिफरेंट होती है, काफ़ी ज़्यादा होती है। और जो लिक्विड है ना उसके पार्टिकल्स के बीच में भी फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है पर वो कम होती है, क्योंकि वाटर लिक्विड है और लिक्विड के पार्टिकल्स के बीच में फोर्स ऑफ अट्रैक्शन कम होती है। इसी वजह से लिक्विड के बीच में से कट थ्रू किया जा सकता है, मतलब लिक्विड के बीच में से मूव किया जा सकता है।
जो सॉलिड्स होते हैं उनके पार्टिकल्स के बीच में फोर्स ऑफ अट्रैक्शन बहुत ज़्यादा होती है। तो अगर आपने सॉलिड के बीच में से कट थ्रू करना है तो उसके लिए आपको सॉलिड को ब्रेक करना पड़ेगा। अब देखो जो दीवार है जो कि ब्रिक और सीमेंट से मिलकर बनी होती है, उसके पार्टिकल्स के बीच में फोर्स ऑफ अट्रैक्शन बहुत ही ज़्यादा है और हमारे ह्यूमन बॉडी के अंदर इतनी ताकत नहीं होती कि हम सॉलिड के पार्टिकल्स के फोर्स ऑफ अट्रैक्शन को तोड़ के, मतलब दीवार के आर पार मूव कर सकें। मशीन की हेल्प से आप कर सकते हो। अगर आप फोर्स ऑफ अट्रैक्शन को ओवरकम कर पाओ तो फिर आप उस ऑब्जेक्ट के आर पार जा पाओगे। नेक्स्ट लाइन में आप ऐसे लिखोगे, since liquid particles have less force of attraction between them, so diver is able to cut through water in a swimming pool. Liquid के जो पार्टिकल्स होते हैं ना, उनके बीच में ये जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है वो काफ़ी कम होती है। इसी वजह से लिक्विड के अंदर से ट्रैवल करना, लिक्विड के पार्टिकल्स के बीच में से कट थ्रू करके मूव करना आसान होता है। तभी जो डाइवर है वो स्विमिंग पूल के अंदर आसानी से मूव कर पाता है। क्वेश्चन नंबर फोर पे आते हैं, what are the characteristics of particles of matter. हमने मैटर के पार्टिकल्स की करैक्टरिस्टिक्स मतलब प्रॉपर्टीज को डिस्कस करना है। तो फर्स्ट प्रॉपर्टी तो ये है, particles of matter have spaces between them. Matter के जो पार्टिकल्स होते हैं ना, उनके बीच में स्पेसेस प्रेजेंट होती हैं। सेकेंड प्रॉपर्टी है, particles of matter are continuously moving. Matter के जो पार्टिकल्स हैं वो कॉन्टिन्यूस मोशन के अंदर होते हैं। देखो मैटर चाहे सॉलिड फॉर्म के अंदर हो, चाहे लिक्विड फॉर्म के अंदर हो, चाहे गैसियस फॉर्म के अंदर हो, उसके पार्टिकल्स हमेशा ही मोशन के अंदर होते हैं। सॉलिड के पार्टिकल्स में ना इस तरह का वाइब्रेटरी मोशन होता है, पर क्योंकि सॉलिड के इंडिविजुअल पार्टिकल्स इतने ज़्यादा छोटे होते हैं कि हमें वो नेकेड आई से नज़र ही नहीं आते और ना ही हम उनका इस तरह का वाइब्रेटरी मोशन देख पाते हैं। लिक्विड के पार्टिकल्स भी कॉन्टिन्यूस मोशन के अंदर होते हैं और क्योंकि वो मोशन के अंदर होते हैं ना, इसी वजह से लिक्विड के अंदर आप किसी भी ऑब्जेक्ट को अगर ड्रॉप करोगे तो वो ऑटोमेटिकली घुल जाएगा, बस टाइम ज़्यादा लगेगा। और जो गैस के पार्टिकल्स हैं वो तो काफ़ी ज़्यादा हाई स्पीड पर मूव कर रहे होते हैं। नेक्स्ट प्रॉपर्टी है particles of matter attract each other. Matter के जो पार्टिकल्स हैं वो आपस में एक दूसरे को अट्रैक्ट करते हैं और जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है ना वो सॉलिड्स में सबसे ज़्यादा होती है, लिक्विड्स में थोड़ी कम होती है और गैसेस के अंदर बहुत ही ज़्यादा कम होती है। Particles of matter attract each other. Matter के पार्टिकल्स आपस में एक दूसरे को अट्रैक्ट करते हैं और जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है वो सॉलिड्स में सबसे ज़्यादा होती है और गैसेस में सबसे कम होती है।
नेक्स्ट प्रॉपर्टी है particles of matter are very small. Matter के जो पार्टिकल्स हैं ना वो बहुत ही ज़्यादा छोटे होते हैं and can not be seen by naked eye. क्योंकि वो इतने ज़्यादा छोटे होते हैं इसलिए हम अपनी नेकेड आई से तो उसे देख ही नहीं पाएंगे। आपको माइक्रोस्कोप की हेल्प लेनी पड़ेगी इंडिविजुअल पार्टिकल्स को देखने के लिए। हमें जो मैटर के पार्टिकल्स नज़र आते हैं ना वो इंडिविजुअल पार्टिकल्स नहीं होते हैं, वो ग्रुप ऑफ पार्टिकल्स या फिर क्लस्टर ऑफ पार्टिकल्स होता है। इंडिविजुअल पार्टिकल तो इतना ज़्यादा छोटा होता है कि हमें नेकेड आई से नज़र ही नहीं आएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। The mass per unit volume of a substance is called density. तो क्वेश्चन की फर्स्ट लाइन में तो हमें डेंसिटी का ना मीनिंग एक्सप्लेन किया हुआ है। डेंसिटी होता है मास अपॉन वॉल्यूम। ये हमें क्वेश्चन में डेंसिटी का फॉर्मूला भी गिवन है। देखो सब्सटेंस की डेंसिटी जितनी ज़्यादा होती है ना वो सब्सटेंस उतना ज़्यादा भारी होता है। Density is a measure of heaviness of a substance. Density is a measure of heaviness of a substance. Density जितनी ज़्यादा होती है सब्सटेंस उतना ज़्यादा ही भारी होता है। और अगर आपने डेंसिटी कैलकुलेट करनी है तो ये सिंपल सा फॉर्मूला है। न्यूमरेटर में आपने मास को रखना है कि जिस भी ऑब्जेक्ट की आप डेंसिटी कैलकुलेट कर रहे हो ना उसका मास कितना है, कितने किलोग्राम का है वो, और डिनोमिनेटर में आपने उसका वॉल्यूम रखना है। मास और वॉल्यूम इन दोनों को अगर आप आपस में डिवाइड करोगे तो ऐसा करने से आपके पास ऑब्जेक्ट की डेंसिटी आ जाएगी। और ऑब्जेक्ट जितना ज़्यादा डेंसर होता है वो उतना ही ज़्यादा भारी होता है। Arrange the following in order of increasing density. अब हमें ना काफ़ी सारी चीज़ें दे रखी हैं। Air, exhaust from chimney, chimney में से निकलने वाला धुआं, हनी, शहद, वाटर, चॉक, कॉटन और आयरन। ये हमें काफ़ी सारी चीज़ें दे रखी हैं और हमने इनको अरेंज करना है इंक्रीजिंग डेंसिटी के हिसाब से। मतलब सबसे पहले उसे रखना पड़ेगा जिसकी डेंसिटी सबसे ज़्यादा कम होती है, उसके बाद उससे ज़्यादा डेंसिटी वाले को, फिर और ज़्यादा डेंसिटी वाले को, इस तरह इस तरह से अरेंज करना है। तो जो सबसे कम डेंसिटी है ना वो तो एयर की होती है। जो हवा है उसकी डेंसिटी बहुत ज़्यादा कम होती है क्योंकि मास उसका कम होता है और स्पेस वो ज़्यादा ऑक्यूपाई करती है, वॉल्यूम ज़्यादा ऑक्यूपाई करती है। एयर से ज़्यादा डेंसिटी होती है चिमनी में से निकलने वाले एग्जॉस्ट की। तो एग्जॉस्ट फ्रॉम चिमनी उसकी डेंसिटी एयर से ज़्यादा है। उससे ज़्यादा डेंसिटी होती है कॉटन की, कॉटन से भी ज़्यादा डेंसिटी होती है वाटर की। देखो जो वाटर है वो कॉटन से ज़्यादा भारी होता है। जैसे जैसे डेंसिटी बढ़ती जाएगी सब्सटेंस हैवी होता जाता है। वाटर से ज़्यादा डेंसिटी होती है हनी की, शहद की। देखो एक बॉटल में आप वाटर को भर के रखो, दूसरी सेम टाइप की बॉटल में आप शहद को भर के रखो, तो जो शहद वाली जो बॉटल है ना वो ज़्यादा भारी होगी क्योंकि हनी की डेंसिटी वाटर की डेंसिटी से ज़्यादा होती है।
हनी से भी ज़्यादा डेंसिटी होती है चौक की, और चौक से भी ज़्यादा डेंसिटी होती है आयरन की। अगर आप सेम बॉटल के अंदर आयरन के पीसेस को भर के रख दो तो उनकी डेंसिटी तो हनी के पीसेस से भी ज़्यादा होगी। आमतौर पे जो सॉलिड्स होते हैं ना, उनकी डेंसिटी लिक्विड्स की डेंसिटी से ज़्यादा होती है, और लिक्विड्स की डेंसिटी ये एयर की मतलब गैसेस की डेंसिटी से ज़्यादा होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, tabulate the differences in characteristics of states of matter. देखो मैटर की तीन स्टेट्स होती है ना, एक तो सॉलिड होती है, सेकंड लिक्विड और थर्ड गैस स्टेट। हमने इन तीनों स्टेट्स की करेक्टरिस्टिक्स को स्टडी करना है, मतलब प्रॉपर्टीज को स्टडी करना है। और लिखा हुआ है टैबुलेट, मतलब एक टेबल की फॉर्म के अंदर एक्सप्लेन करना है कि इन तीनों की करेक्टरिस्टिक्स, इन तीनों की प्रॉपर्टीज किस तरह से एक दूसरे से डिफरेंट होती है। चलो एक एक करके डिस्कस करना स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट पॉइंट तो ये है, solids have definite shape and definite volume. जो सॉलिड्स हैं उनकी शेप भी फिक्स्ड होती है और उनका वॉल्यूम भी फिक्स्ड होता है, अपने आप नहीं चेंज होता। लिक्विड्स की शेप तो डेफिनेट नहीं होती, लेकिन उनका वॉल्यूम डेफिनेट होता है। वॉल्यूम उनका सेम रहता है, बस आप लिक्विड को जिस भी कंटेनर में रखोगे, जो कंटेनर की शेप है लिक्विड भी उसी शेप के अंदर ही आ जाएगा। और गैसेस का ना तो शेप फिक्स्ड होती है और ना ही वॉल्यूम फिक्स्ड होता है। तभी हमने लिखा है neither a definite shape nor a definite volume. Gas को आप जिस भी कंटेनर में रखोगे ना, वो उस कंटेनर की शेप को ही अटेन कर लेगा और उस कंटेनर के वॉल्यूम को ही अटेन कर लेगी। मतलब जो गैस है उसको हमने जिस कंटेनर में रखा है उस कंटेनर के पूरे वॉल्यूम के अंदर फैल जाती है और उस कंटेनर की ही शेप को अटेन कर लेती है। तो ना तो इनकी शेप फिक्स्ड होती है और ना ही इनका वॉल्यूम फिक्स्ड होता है। सेकंड पॉइंट पे आते हैं, सॉलिड्स आर इनकॉम्प्रेसिबल। मतलब सॉलिड्स के ऊपर आप फोर्स अप्लाई करके उन्हें कॉम्प्रेस नहीं कर सकते, उनका साइज आप रिड्यूस नहीं कर सकते उनके ऊपर दबाव डाल के, प्रेशर लगा के। Liquids are compressible to a small extent. जो लिक्विड्स है ना, लिक्विड्स के ऊपर अगर प्रेशर एक्सर्ट किया जाए, अगर फोर्सेस लगाए जाएं, प्रेशर लगाया जाए, तो उन्हें थोड़ा सा कॉम्प्रेस किया जा सकता है। लिक्विड्स कॉम्प्रेसिबल होते हैं but to a very small extent, बिल्कुल थोड़ा सा ही उनका वॉल्यूम रिड्यूस किया जा सकता है। गैसेस आर हाईली कॉम्प्रेसिबल। जो गैसेस होती है उन्हें बहुत ज़्यादा ही कॉम्प्रेस किया जा सकता है, मतलब बहुत ज़्यादा गैस को बहुत कम वॉल्यूम के अंदर ही डाला जा सकता है, क्योंकि gases are highly compressible. Next point पे आते हैं, solids have high density. Solids की ना डेंसिटी बहुत ज़्यादा होती है, और डेंसिटी के बारे में आपने बात याद रखनी है कि density is a measure of heaviness of a substance. Density जितनी ज़्यादा होगी वो वाला सब्सटेंस उतना ज़्यादा भारी होगा, क्योंकि सॉलिड्स की डेंसिटी ज़्यादा होती है, इसी वजह से जो सॉलिड ऑब्जेक्ट्स होते हैं ना वो ज़्यादा भारी होते हैं।
Density of liquids is less than that of solids. जो लिक्विड्स हैं उनकी डेंसिटी सॉलिड्स की डेंसिटी से काफ़ी कम होती है। Gases have very low density और सबसे ज़्यादा कम डेंसिटी गैसेस की होती है। गैसेस की जो डेंसिटी है वो बहुत ही ज़्यादा कम होती है। तो सॉलिड्स की डेंसिटी सबसे ज़्यादा, लिक्विड्स की डेंसिटी सॉलिड से कम होगी और गैसेस की डेंसिटी तो बहुत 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 ही ज़्यादा कम होती है। नेक्स्ट पॉइंट है force of attraction between particles of solid is very high. जो सॉलिड है ना उसके पार्टिकल्स के बीच में ये जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है वो बहुत ही ज़्यादा होता है। सॉलिड्स के पार्टिकल्स के बीच में फोर्स ऑफ अट्रैक्शन बहुत ज़्यादा होती है। लिक्विड के पार्टिकल्स के बीच में भी फोर्स ऑफ अट्रैक्शन होती है, लेकिन सॉलिड्स में जितनी ज़्यादा होती है ना उससे थोड़ी कम होती है। तभी हमने लिखा है force of attraction between particles of liquid is less than that of solids. Liquid के पार्टिकल्स के बीच में भी फोर्स ऑफ अट्रैक्शन होती है, पर सॉलिड्स में जितनी होती है ना उतनी नहीं होती, उससे थोड़ी कम होती है। और जो गैस के पार्टिकल्स है ना उनके अंदर तो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन बहुत ही ज़्यादा कम होती है। Particles of gas has very less force of attraction between them. Gas के जो पार्टिकल्स होते हैं उनके बीच में फोर्स ऑफ अट्रैक्शन बहुत ही ज़्यादा कम होती है। नेक्स्ट पॉइंट पे आते हैं, particles of solid have low kinetic energy. Solid के पार्टिकल्स के पास बहुत ज़्यादा कम काइनेटिक एनर्जी होती है। लिक्विड के पार्टिकल्स के पास सॉलिड से ज़्यादा काइनेटिक एनर्जी होती है। Liquid particles have greater kinetic energy as compare to solids. Solids के पास काइनेटिक एनर्जी बहुत कम होती है। मोशन में होने की वजह से पार्टिकल्स के अंदर जो एनर्जी होती है ना उसे काइनेटिक एनर्जी बोला जाता है। अब जो सॉलिड्स होते हैं वो तो बहुत थोड़ा सा ही मूव कर रहे होते हैं, ऐसे वाइब्रेटरी मोशन में होते हैं, इसलिए सॉलिड्स के पास काइनेटिक एनर्जी बहुत कम होती है। जो लिक्विड के पार्टिकल्स होते हैं ना वो पूरे कंटेनर के अंदर कॉन्टिन्यूसली मूव कर रहे होते हैं, इस वजह से उनके पास थोड़ी सी ज़्यादा काइनेटिक एनर्जी होती है। और सबसे ज़्यादा काइनेटिक एनर्जी गैस के पार्टिकल्स के पास होती है, क्योंकि जो गैस के पार्टिकल्स हैं वो पूरे के पूरे कंटेनर के अंदर हाई स्पीड पर ऐसे रैंडमली मूव कर रहे होते हैं। क्योंकि सबसे ज़्यादा स्पीड पे गैस के पार्टिकल्स मूव कर रहे होते हैं, इस वजह से गैस के पार्टिकल्स के पास काइनेटिक एनर्जी सबसे ज़्यादा होती है।
नेक्स्ट पॉइंट है solids have very low rate of diffusion. देखो डिफ्यूजन का मतलब होता था एक तरह के पार्टिकल्स का दूसरे तरह के पार्टिकल्स के अंदर मिक्स हो जाना। तो जो सॉलिड्स होते हैं ना, उनके अंदर ये जो रेट ऑफ डिफ्यूजन है, डिफ्यूजन की जो प्रोसेस है, उसकी स्पीड काफ़ी ज़्यादा कम होती है। सॉलिड के पार्टिकल्स भी दूसरे सॉलिड के पार्टिकल्स के अंदर इंटरमिक्स हो सकते हैं जब टेम्परेचर ज़्यादा किया जाए तो, लेकिन ये जो डिफ्यूजन की प्रोसेस होती है ना, ये बहुत ज़्यादा स्लो होती है। Liquids have high rate of diffusion. Liquids के अंदर जो रेट ऑफ डिफ्यूजन है वो काफ़ी ज़्यादा होता है। मतलब लिक्विड्स में ना एक तरह के पार्टिकल्स दूसरे तरह के पार्टिकल्स में काफ़ी जल्दी मिक्स हो जाते हैं। और जो गैसेज है उनका जो रेट ऑफ डिफ्यूजन है वो तो बहुत ही ज़्यादा होता है, हाईएस्ट होता है। एक तरह की गैस के पार्टिकल्स दूसरी तरह की गैस के पार्टिकल्स के अंदर बहुत ज़्यादा तेज़ी से मिक्स हो जाती होती है। तो जो डिफ्यूजन की प्रोसेस है वो सबसे ज़्यादा हाईएस्ट स्पीड पे गैसेस के अंदर ही होती है। Gases have highest rate of diffusion. तो इस तरह से हमने सॉलिड, लिक्विड और गैसेस इन सब की प्रॉपर्टीज़ के अंदर डिफरेंसेस बता दिए। शेर की तरह पूरी ताकत से तैयारी करनी है एग्जाम की।
See you in the next video. All the best.